Hello dear students, welcome back to organise knowledge channel. और आज की जो वीडियो है उसमें हम डिस्कस करेंगे worksheet number 37 for class seventh mathematics की बच्चों ये worksheet है जो आपके लिए टेंथ ऑफ दिसंबर 2021 के लिए शेड्यूल की गई है। आज की जो worksheet है बच्चों उसमें हम प्रैक्टिकल ज्योमेट्री के बारे में जो है स्टार्ट करेंगे। और आज की जो worksheet का टॉपिक रहेगा वो है construction of a line parallel to a given line and through a point not on the line. कि एक जो है हम लाइन ड्रॉ करनी है जो कि दूसरी लाइन के पैरेलल हो और एक पॉइंट से जो कि लाइन पर नहीं है, ठीक है। तो ये कंस्ट्रक्शन हमें आज की worksheet में करनी है। सो worksheet शुरू करने से पहले प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर लो ताकि आपको आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन वो समय से मिल जाए। सो, देखिए आज की worksheet में क्या दिया गया है। Let's construct a line which is parallel to the given line using ruler and compass. तो आपको एक लाइन जो है वो कंस्ट्रक्ट करनी है जो कि एक गिवन लाइन के पैरेलल होगी और रूलर और कंपास के साथ। सो फर्स्ट जो इसमें पॉइंट है, फर्स्ट स्टेप है take a line L and a point outside A that is outside L. तो आपको एक लाइन लेनी है, लाइन क्या है हमारे पास एल है, और एक पॉइंट लेना है ए जो कि एल लाइन के आउटसाइड रहेगा, तो ये हमारा पॉइंट ए हो गया। Take a point B anywhere on the line L L and join B to A. आपको जो लाइन दी गई है उसके कहीं पर भी पॉइंट बी जो है वो ले लेना है और ए और बी को आपको ज्वाइन कर देना है। Now with B as centre, अब आपको क्या करना है, बी को सेंटर मानते हुए and a convenient radius draw an arc which is cut line L at C and line B at D. अब आपको बी को सेंटर मानते हुए, ठीक है, एक अपनी जो है सुविधा के अनुसार एक कन्वीनियंट रेडियस लेते हुए यहाँ पे आपको एक आर्क बना देनी है। Now with A as centre and the same radius as earlier draw an arc E F cutting A B at G. अब इसी तरह से क्या करना है आपको, सेम इसी तरह जितना आपने कंपास यहाँ खोला है उतना ही खोलते हुए ए को सेंटर मानते हुए एक आर्क आपने यहाँ पे लगा देनी है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट देखिए अब आपको क्या करना है, अब आपको सी को यहाँ से सी पे जो कंपास है उसकी जो नोक है, ठीक है, उसको जो पॉइंटेड टिप है उसको सी पर रखते हुए और पेंसिल की पॉइंटेड टिप को डी पर रखते हुए आपने कंपास को खोल लेना है और उतना ही आपने एक तरह से सी और डी को मेज़र कर लेना है with the help of compass and pencil. उतना ही खोलते हुए आपको जी पर पॉइंटेड टिप रखते हुए कंपास की आपको एच जो है एक आर्क उतनी ही आपको यहाँ पर बना देनी है। अब आपको क्या करना है, एच से गुजारते हुए एक जो है लाइन आपको यहाँ पर ड्रॉ कर देनी है और ये लाइन आपको जो है ये एम लाइन होगी जो कि एल लाइन के क्या रहेगी, एल लाइन के ये पैरेलल लाइन रहेगी।
इस तरह से हम आउटसाइड जो है किसी भी पॉइंट से एक लाइन के पैरेलल दूसरी लाइन हम ड्रॉ कर सकते हैं। ठीक है, तो ये कंस्ट्रक्शन आपको अपनी कॉपी में कर लेनी है। उसके बाद देखिए थिंक दिया गया है आपको, can idea of equal corresponding angle instead of equal alternate angle work for the same construction. तो इसमें आपको क्या बताना है कि जैसे कि हमने यहाँ पे अल्टरनेट एंगल बनाए हैं, क्या हम कॉरस्पॉन्डिंग एंगल से भी इस तरह की कंस्ट्रक्शन कर सकते हैं? तो देखिए बच्चों, हमने ये और ये क्या है, एक दूसरे के ये अल्टरनेट एंगल हैं। ठीक है, तो कॉरस्पॉन्डिंग एंगल जो है यानी इस तरह से, जैसे ये हमारे पास है, एक एंगल हमने ये वाला बनाया, सेकेंड एंगल जितनी हमने आर्क यहाँ पे ली ये हम ले सकते थे, क्लियर, और इस तरह से फिर हम इसको खींच सकते थे, तो बिल्कुल ये वर्क करेगा। अब ये जो है क्या है, एक दूसरे के कॉरस्पॉन्डिंग एंगल हैं और जो हमने अभी ऊपर बनाए ये एक दूसरे के अल्टरनेट एंगल हैं, इसलिए हमारा जो आंसर रहेगा वो क्या हो जाएगा, हमारा आंसर यस हो जाएगा। ठीक है, उसके बाद देखिए नाउ लेट्स प्रैक्टिस। अब आपको यहाँ पर प्रैक्टिस के लिए क्वेश्चन दिए गए हैं, बहुत ही इजी क्वेश्चन है, जो हमने ऊपर कंस्ट्रक्शन की है बिल्कुल सेम इसी तरह से आपको यहाँ पर जो है इन दोनों में ही कंस्ट्रक्शन करनी है। ठीक है, देखिए क्या दिया गया है, draw a line segment X Y. ठीक है, एक्स वाई एक लाइन सेगमेंट लेना है, take a point P outside it and using ruler and compass draw line parallel to X Y and passing through, passing through C. ठीक है, तो आपको क्या करना है, आ, यहाँ पर हम करेंगे इसको सॉल्व करेंगे, बिल्कुल सेम उसी तरह से करना है। तो हमने एक लाइन लेनी है एक्स वाई, ये हमने एक लाइन ले ली, ये एक्स है लाइन सेगमेंट एक ले लिया हमने। उसके बाद एक पॉइंट हमने लेना है, बाहर हमने एक पॉइंट ले लिया सी। ठीक है, अब यहाँ से हमें क्या करना है, यहाँ पे हमने इसको मिला देना है। मान लीजिए ये पॉइंट हमारा ए है, अब हमने ए पॉइंट को सेंटर मानते हुए एक आर्क जो है यहाँ पर जो है लगा देनी है। मान लीजिए ये हमारा पॉइंट बी है और ये हमारा पॉइंट जो है वो क्या है, डी पॉइंट है। क्लियर। उसके बाद आपको क्या करना है, आपको बी को सेंटर मानते हुए आपको मेज़र कर लेनी है बी और डी के डिस्टेंस। ठीक है, और इतना ही जो है आप एक आर्क देखिए सी को सेंटर मानते हुए आपको क्या करना है, एक आर्क जो है यहाँ पर भी आपको लगा देनी है सेंटर इसको मानते हुए सी को। क्लियर है स्टूडेंट्स। उसके बाद आपको क्या करना है, आपको जितना आपने बी और डी को मेज़र किया यहाँ पर, मान लीजिए ये हमारा ई पॉइंट रहेगा, तो यहाँ पर सेंटर मानते हुए एक जो है पॉइंट आपको जितना आपने बी और डी को मेज़र किया है ई को सेंटर मानते हुए एक आर्क आपको यहाँ पर लगा देनी है। और अब आपको क्या करना है, अब आपको जो है जो ये पॉइंट हमारा आया है एफ, तो एफ और सी पॉइंट को आपको जो है यहाँ पे मिलाते हुए एक लाइन जो है यहाँ पे ड्रॉ कर देनी है। अब ये जो लाइन आपकी यहाँ पे आई है, मान लीजिए ये लाइन आपकी जी और एच आई है, तो यहाँ पे जी और एच जो है वो एक्स वाई के क्या रहेगी, पैरेलल रहेगी। तो X Y that is parallel to G और एच। ठीक है, तो ये कंस्ट्रक्शन आपको यहाँ पर कर देनी है।
ठीक है, अब हम, आप वीडियो पॉज करके बच्चों इसको अच्छे से कर लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन अब हम करेंगे। नेक्स्ट देखिए आपको क्या दिया गया है। Draw a line L and draw a perpendicular line on any point lying on L. आपको एक लाइन एल ले लेनी है, उसके ऊपर एक परपेंडिकुलर ड्रॉ कर लेना है। Now take a point X on this perpendicular line which is at the distance of 4 centimetre from line L. यहाँ से लेकर यहाँ तक 4 सेंटीमीटर डिस्टेंस आपको लेनी है और आपको एक्स पॉइंट के जो है एक्स पॉइंट से आपको एक लाइन पैरेलल जो लाइन है एल के वो यहाँ पर एम के नाम से ड्रॉ कर देनी है। ठीक है, तो इसको भी हम बिल्कुल सेम करेंगे इसी तरह से। क्लियर है? तो देखिए इसको हम यहाँ पे करेंगे, सेम इसी तरह से करेंगे। तो देखिए हम बनाएंगे, इस पे हम एक पॉइंट ले लेते हैं। हमने एक लाइन ले ली है बच्चों, एल लाइन सेगमेंट हमने ले ली एल। इसके ऊपर हमें डी की हेल्प से एक परपेंडिकुलर ड्रॉ कर देना है। तो ये जो है हमने कर लिया एक परपेंडिकुलर ड्रॉ। क्लियर है प्यारे बच्चों, जो कि 90 डिग्री का एंगल बनाते हुए एक परपेंडिकुलर हमने इस पे ड्रॉ कर लिया। अब हमें क्या करना है, ये हमारे पास जो है एल लाइन है, एल लाइन से एक पॉइंट हमें लेना है एक्स। ठीक है, और जो ये मान लीजिए ये हमारा ए है, तो ए और एक्स जो है उसकी डिस्टेंस कितनी होनी चाहिए, वो 4 सेंटीमीटर होनी चाहिए। आपको कंपास और जो है रूलर की हेल्प से आपको डिस्टेंस मेज़र करते हुए एक्स पॉइंट जो है यहाँ पर ले लेना है, जो कि यहाँ से यहाँ तक डिस्टेंस कितनी रहेगी, ए से एक्स तक वो रहेगी 4 सेंटीमीटर। अब आपको क्या करना है, आपको जो है कंपास और पेंसिल की सहायता से आपको ए को सेंटर मानते हुए एक आर्क जो है यहाँ पर लगा देनी है। ठीक है, उसके बाद आपको क्या करना है, सेम एक्स को सेंटर मानते हुए, अब आपको एक्स को सेंटर मानते हुए एक आर्क जो है यहाँ पर भी आपको यहाँ पर लगा देनी है। मान लीजिए यहाँ पर ये पॉइंट हमारा बी है, ये सी है, ये पॉइंट हमारा डी है। ठीक है, और इस तरह से आपने जो है ये आर्क लगा दी। अब आपको बी को सेंटर मानते हुए और सी पर, क्योंकि सी और बी के बीच की जो डिस्टेंस है वो आपको यहाँ पर मेज़र कर लेनी है बी और सी की। जितना आपने यहाँ से कंपास को खोला है, डी को सेंटर मानते हुए आपने इस तरह से यहाँ पे एक आर्क जो है छोटी सी लगा देनी है। ठीक है, अब आपको क्या करना है, बहुत ही सिंपल है। मान लीजिए ये हमारा पॉइंट जो है ई आया, तो हमने ई और एक्स को जो है क्या कर देना है, यहाँ पे ई और एक्स पॉइंट को हमने यहाँ पे मिला देना है। ठीक है, अब जो ये जो लाइन आई है एम, ये परपेंडिकुलर रहेगी किसके, एल के, यही हमें कंस्ट्रक्ट करना था। जो एम लाइन है वो किसके पैरेलल रहेगी, वो लाइन एल के पैरेलल रहेगी। ठीक है, तो यहाँ से इस तरह से आप इसको अच्छे से बना लेंगे।
तो ये थी आपकी आज की बहुत ही आसान सी मैथ्स की worksheet. आई होप सभी बच्चों को ये क्लियर है। कोई भी डाउट है प्यारे बच्चों तो आप पूछ सकते हो। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इसको लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट worksheet के साथ। Take care, bye bye.